Hello friends, welcome back to my channel. आज हम एक नया moviereview करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
अचानक एलिस की नजर रोड साइड में बने एंटीक चीजों की एक शॉप पर पड़ती है, जिसे एक बूढ़ी औरत चला रही थी। एलिस उस बूढ़ी औरत को जमीन से एक गोल्डन Teapot उठाकर शॉप के अंदर ले जाती हुई देखती है। उस गोल्डन Teapot से अट्रैक्ट होकर एलिस भी शॉप के अंदर चली जाती है। एलिस उस बूढ़ी औरत से बात करने लगती है कि तभी उस औरत का फोन बजने लगता है और उसका ध्यान हट जाता है। इस बीच एलिस उस गोल्डन Teapot को ढूंढने लगती है और वो उसे एक जगह रखा हुआ मिल जाता है। वो उस Teapot को टच करती है और तुरंत उसके दिमाग में एक बुरा ख्याल आता है। वो उस Teapot को कस के पकड़ लेती है और दौड़कर शॉप से बाहर भाग जाती है। फिर तुरंत ही अपनी कार में बैठकर जॉन को तेजी से कार चलाने को कहती है। अपनी वाइफ को पहली बार कुछ चुराता हुआ देखकर जॉन को हैरानी होती है और एलिस कहती है कि ये Teapot इतना प्यारा है कि वो खुद को रोक नहीं पाई। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि एलिस फोन पर किसी को जॉब के लिए इंटरव्यू बुक करने को कहती है और साथ ही अपने बाल भी स्ट्रेट करने लगती है। गलती से उसका माथा हेयर स्ट्रेटनर से जल जाता है और तभी Teapot हिलने लगता है। ये देखकर उसके हाथ में जो फोन था वो छूट जाता है और Teapot की तरफ बढ़ने लगता है। जब वो उसका ढक्कन खोलकर देखती है तो उसमें कुछ डॉलर्स दिखाई देते हैं। उसे लगता है कि उसके जलने और डॉलर्स के मिलने में कोई कनेक्शन जरूर है और इस बात को आजमाने के लिए वो इस बार जानबूझकर अपना फोरहेड चला लेती है और Teapot फिर से हिलने लगता है और इस बार उसे सेवन हंड्रेड डॉलर्स मिलते हैं। इस बात को कंफर्म करने के लिए अब की बार वो अपने पैर से चेयर को जोर से किक करती है, जिससे उसके पैर में चोट लग जाती है और Teapot में और भी ज्यादा पैसे आ जाते हैं। उधर ऑफिस में जॉन को जॉब से निकाल दिया जाता है। जॉन घर लौट के देखता है कि उसका लिविंग रूम बिखरा पड़ा है और उसकी वाइफ बहुत ही बुरी हालत में है। वो एलिस को जगाकर कहता है कि उसकी नौकरी चली गई है, पर एलिस उसे Teapot देते हुए कहती है कि फिक्र की कोई बात नहीं है। जॉन को लगता है कि एलिस उसे मजाक कर रही है, पर तभी एलिस उसे जोर से थप्पड़ मारती है और उसे Teapot से निकलने वाले पैसे दिखते हैं और वो समझ जाती है कि हर बार उन्हें जब भी कोई चोट लगेगी तो Teapot से पैसे निकलेंगे। जॉन बहुत बुरे दौर से गुजर रहा था, इसलिए उसे एलिस की बातों पर यकीन नहीं होता है। फिर उसे विश्वास दिलाने के लिए एलिस अपने घुटने से जॉन के पेट पे मारती है और Teapot पागलों की तरह जोर जोर से हिलने और पैसे देने लगता है। अब जॉन को यकीन हो जाता है, पर वो कहता है कि ये सारी चीजें आगे चलकर उन्हें कोई नुकसान पहुंचा सकती है, इसलिए वो उस Teapot को वापस उस एंटीक शॉप में लौटाने की सोचता है। पर वहां पहुंचकर उसका इरादा बदल जाता है और वो उसे पैसे बनाने के लिए रख लेता है। फिर वो उसे लेकर कैश और ट्रैश नाम के एक टीवी शो पर जाता है, जहां होस्ट उस Teapot की कीमत फाइव थाउजेंड डॉलर्स लगाता है। जॉन को ये डील पसंद नहीं आती और वो Teapot को वापस लेकर अपने घर आ जाता है। इस बीच एक अधेड़ उम्र का एशियन आदमी उस शो को देखता है और उसे वो Teapot बहुत पसंद आता है। वो अपने घर की दीवार पर लटके हुए मैप में जॉन की लोकेशन मार्क करता है। इधर घर पर जॉन और एलिस फैसला करते हैं कि Teapot से दस लाख डॉलर्स कमाने के बाद वो लोग रुक जाएंगे। फिर वो लोग अलग अलग तरीके से खुद को चोट पहुंचाने लगते हैं और बदले में Teapot से ढेर सारा पैसा कमाते हैं। पर उन्हें ये सब करते हुए तकलीफ के साथ मजा भी आता है, क्योंकि खतरनाक तरीके से सेक्स करने पर भी उन्हें Teapot से पैसे मिलते हैं। अब एलिस और जॉन पूरी तरह से बदल जाते हैं। उनका रहन सहन, खाना पीना और कपड़े वगैरह सब कुछ अब चेंज हो जाता है और इस वजह से उनका मूड भी बहुत अच्छा रहने लगता है। एक दिन एलिस की माँ और बहन लंच पर उनके घर आती हैं तो ये सारे चेंजेस देखकर वो बिल्कुल हैरान हो जाती है कि जॉन की सेल्समैन की मामूली सी नौकरी में वो लोग इतनी अच्छी जिंदगी कैसे मैनेज कर रहे थे। कुछ समय तक सब कुछ ठीक ठाक चलता रहता है, लेकिन एक दिन अचानक चोर जैसे दिखने वाले दो लोग उनके घर में जबरदस्ती घुस जाते हैं और जॉन को पीटते हुए उस Teapot के बारे में पूछते हैं और कहते हैं कि जब से वो Teapot खोया था तब से उनकी ग्रैंड माँ एक दिन भी चैन की नींद नहीं सो पाई थी और इसी सदमे में उनकी मौत हो गई। एलिस Teapot को तकिए के नीचे छुपा देती है और उनसे कहती है कि उन लोगों ने Teapot को बेच दिया है इस पर वो गुंडे उससे उन पैसों की डिमांड करते हैं जो उन्होंने Teapot को बेचकर कमाए हैं। एलिस को लगता है कि वो उन्हें बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो गई है और जल्दी से वो सारे पैसे जॉन को दे देती है, जो उन लोगों ने Teapot से कमाए थे। जॉन उन पैसों को गुंडों के हवाले कर देता है और वो लोग पैसे लेकर चले जाते हैं। इस घटना से एलिस और जॉन एकदम चौकन्ने हो जाते हैं और Teapot के बारे में और ज़्यादा जानकारी पाने के लिए एक लाइब्रेरी में जाकर उससे रिलेटेड बुक ढूंढते हैं और उन्हें एक ऐसी बुक मिल जाती है जो कि जादुई चीज़ों और उनके इस्तेमाल के बारे में लिखी गई थी। एलिस की नज़र उस बुक के एक पेज पर पड़ती है जिसमें उस जादुई Teapot के इस्तेमाल से होने वाले बुरे अंजामों के बारे में लिखा हुआ था। एलिस नहीं चाहती थी कि जॉन उस पेज को देखे, इसलिए उसकी नज़र बचाकर वो उस पेज को फाड़ देती है। कुछ सालों तक उनकी ज़िंदगी ऐश में गुजरती है। वो दोनों नई कार खरीदते हैं। पास ही एक पॉश एरिया में एक नया घर भी बनवाते हैं। महँगे महँगे कपड़ों से लेकर शान शौकत की हर चीज़ खरीदते हैं और बड़े बड़े लोगों को अपनी पार्टीज़ में इन्वाइट करते हैं। इस तरह उनकी ज़िंदगी बड़े ही आराम से बीत रही होती है कि एक दिन एक एशियन आदमी उनकी डोरबेल बजाता है और दरवाज़ा खोलने पर कहता है कि उसका नाम लीलिंग है और वो थियोसॉफिकल कम्युनिटी में काम करता है। वो कहता है कि उसे पुरानी चीज़ों और खासकर टीपॉट्स में बहुत इंटरेस्ट है। जॉन उस आदमी को घर पर बैठाकर उसकी बात को अच्छी तरह सुनना और समझना चाहता है। पर एलिस कहती है कि अगर उन लोगों ने उस आदमी को Teapot के बारे में बताया तो Teapot के साथ साथ वो सारी चीज़ें भी खो देंगे जो उन्हें Teapot से मिली थी। लीलिंग उनसे कहता है कि वो लोग खतरे में है, पर वो उसकी बात नहीं सुनते और उसके मुँह पर दरवाज़ा बंद कर देते हैं। लीलिंग के जाने के बाद उनका पुराना मकान मालिक अर्नी बिन बुलाए उनके घर में घुस जाता है और उनसे पूछता है कि उनके जैसे दो कौड़ी के लोग इतनी जल्दी अमीर कैसे बन गए। दरअसल अर्नी उस वक्त पिया हुआ होता है और बेवकूफों जैसी हरकतें करता है। फिर अचानक वो उनके हाथ से Teapot छीनकर भाग जाता है। जॉन उससे Teapot वापस छीनने की कोशिश करता है, पर Teapot उछलकर बीच रास्ते में गिर जाता है। अर्नी उसके ऊपर अपनी गाड़ी चला के चला जाता है, पर Teapot को जरा सा भी स्क्रैच नहीं आता। ये देखकर एलिस को राहत मिलती है, पर उन्हें थोड़ा अजीब भी लगता है कि Teapot के ऊपर से एक ट्रक गुजर जाने के बाद भी उसे कुछ नहीं हुआ। इस बात का पता लगाने के लिए वो लोग लीलिंग के पास जाते हैं। लीलिंग उन्हें बताता है कि Teapot को नष्ट नहीं किया जा सकता। उससे छुटकारा पाने का सिर्फ़ एक ही रास्ता है कि उसे किसी ऐसी जगह में छुपा दिया जाए जहाँ उसे कोई भी ढूंढ नहीं सके। फिर वो उन्हें उस Teapot की हिस्ट्री बताते हुए कहता है कि वो Teapot अपने समय के सबसे अच्छे और सबसे बुरे लोगों के हाथों से होकर गुजरा है। ली उन्हें वार्न करता है कि अगर उनके अंदर जरा सी भी बुराई होगी तो ये Teapot उन्हें बढ़ा देगा। वो बताता है कि बरसों पहले आखिरी बार एक नाजी कैंप में उस Teapot को देखा गया था। ये सब सुनकर जॉन Teapot को ली को दे देना चाहता है, पर एक बार फिर से एलिस जॉन को उस Teapot को लीलिंग के हवाले करने से मना करती है। वो कहती है कि हम दोनों अच्छे लोग हैं और खुद पर काबू रखना हम जानते हैं। इस पर जॉन एग्री हो जाता है। एक रात वो दोनों गुंडे जिन्होंने पहले भी उन्हें परेशान किया था, फिर से वो उनके घर में घुस आते हैं और चोरी करते हुए आपस में बात करते हैं कि जॉन और एलिस बहुत बेवकूफ़ हैं, इसलिए अपना पैसा अपने टॉयलेट में छुपा कर रखते हैं। जॉन और एलिस अपने बेडरूम से उनकी आवाज़ सुन लेते हैं और निकल कर उनके सामने आते हैं और उनके आने की वजह पूछते हैं। तो वो दोनों चोर कहते हैं कि वो यहाँ पे Teapot चुराने नहीं आए, क्योंकि उन्हें पता है कि उस Teapot को अपने पास रखने से बहुत तकलीफ़ उठानी पड़ती है, क्योंकि ये Teapot जिसके पास भी रहता है उसे पूरी तरह से कंट्रोल में कर लेता है और इंसान लालच में पागल हो जाता है। ये सब कुछ उन दोनों ने अपनी ग्रैंड मदर के साथ होते हुए देखा था, इसलिए उन्होंने जानबूझकर उस Teapot को जॉन और एलिस के पास रहने दिया था ताकि उन्हें तकलीफ़ उठाकर कमाए गए पैसों को वो लोग आसानी से हासिल कर सके। जॉन और एलिस उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं और उनके बीच फाइट होने लगती है और जॉन और एलिस बेहोश हो जाते हैं और जब उन्हें होश आता है तो वो देखते हैं कि अब Teapot पहले से कम पैसा देने लगा था, पर इस चक्कर में एलिस और जॉन खुद को इतनी तकलीफ़ दे चुके थे कि वो Teapot से पैसा कमाने के लिए किसी और की हेल्प लेना चाहते थे। फिर एक दिन वो दोनों बाइकर्स बाहर जाते हैं और पूछते हैं कि वहाँ सबसे कमीना आदमी कौन है।
बार का मालिक एक आदमी की तरफ इशारा करता है। जॉन उस बदमाश से लड़ने लगता है क्योंकि उसे उम्मीद थी कि इसके बैग में रखा हुआ Teapot उसे अच्छे पैसे देगा। इस लड़ाई में जॉन घायल हो जाता है और ली फिर से उसके पास आता है और कहता है कि Teapot उसे और उसकी पत्नी को धीरे धीरे खाता जा रहा है। उसी समय एलिस नोटिस करती है कि Teapot दूसरों को चोट लगने पर भी पैसे देता है, क्योंकि उसके सामने एक स्केटर गिर जाता है और एलिस को Teapot से पैसे मिलते हैं। एलिस ये बात जॉन से शेयर करती है और वो दोनों हर पेनफुल इवेंट्स को अटेंड करने लगते हैं ताकि Teapot उन्हें ज्यादा से ज्यादा पैसे बना करते। धीरे धीरे Teapot सच में एलिस की अंतरात्मा को खाने लगता है। एक दिन कार ड्राइव करते हुए एलिस अपनी बगल वाली सीट पर बैठे जॉन से कहती है कि पूरी दुनिया दर्द से भरी हुई है, वो चाहे तो हर जगह से Teapot के जरिए पैसे कमा सकते हैं। वो अपनी बातों में खोई हुई थी कि तभी सामने से आते हुए एक बेघर गरीब को देखकर उस पर गाड़ी चढ़ा देने की नीयत से एक्सीलेटर दबा देती है, पर जॉन फुर्ती से स्टीयरिंग व्हील को घुमाकर उस गरीब को अपनी वाइफ के हाथों मरने से बचा लेता है। इसके बाद एलिस और जॉन आपस में झगड़ने लगते हैं। एलिस उसे ब्लेम करती है कि वो उसके इरादों को नहीं समझता और उसका साथ नहीं देता। ये कहकर वो रोने लगती है। इस बीच एलिस देखती है कि Teapot ने उनके इमोशनल पेन पर भी पैसे दिए हैं। अब वो इस बात को कंफर्म करने के लिए सचमुच में जॉन की इंसल्ट करती है और उसका यकीन मजबूत हो जाता है क्योंकि Teapot फिर पैसे देता है। अब एलिस जॉन को कहती है कि वो भी उसे कुछ ऐसी बातें कहे जिससे उसे दुख हो। पहले तो जॉन ऐसा नहीं करना चाहता था, पर एलिस की जिद करने पर वो पास्ट की घटना बताता है जब उसने एक पराई औरत को किस किया था। इस बात से एलिस दुखी हो जाती है, पर इस बार भी Teapot ढेर सारे पैसे देता है। उस दिन से उनका ये रोज का नियम बन जाता है। वो दोनों रोज एक दूसरे की इंसल्ट करते हैं और अपने ऐसे ऐसे राज एक दूसरे को बताते हैं कि सामने वाला बुरी तरह से हर्ट हो जाए और Teapot उन्हें ज्यादा से ज्यादा पैसे दे। धीरे धीरे एलिस को एहसास होता है कि उसने अपने सारे राज बता दिए थे और अब कोई भी राज नहीं बचा था। फिर वो दोनों एक दूसरे को हर्ट करना छोड़कर दूसरों को हर्ट करने लगते हैं। वो लोग दूसरों के डार्क सीक्रेट्स उनके करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों को बताकर उन्हें इमोशनली हर्ट कर देते हैं और उसके बदले में उन्हें Teapot से मोटी कमाई हो जाती थी। पैसे कमाने के लालच में एलिस इस हद तक चली जाती है कि अपनी ही बहन का डार्क सीक्रेट उसके हस्बैंड के सामने खोलने का प्लान बना लेती है कि उसका पहला बच्चा उसके हस्बैंड का नहीं बल्कि किसी और का था। और उस प्लान के मुताबिक वो सबके सामने वो राज खोलने ही वाली होती है कि बहन का चेहरा देखकर वो अपना इरादा बदल देती है और उसे पछतावा होता है कि वो अपनी ही बहन का घर बर्बाद करने वाली थी। जब वो लोग घर वापस लौटते हैं तो जॉन एलिस की तारीफ करता है कि वो एक अच्छी इंसान है और उसने अपनी बहन का घर बचा लिया, बहुत अच्छा काम किया। तब एलिस कहती है कि वन मिलियन डॉलर के टारगेट को पाने के लिए अब उन्हें आखिरी बड़ा दाव खेलना होगा, उसके बाद रुक जाएंगे। पर जॉन कहता है कि उनके पास पहले से ही काफी पैसे हैं, उन्हें और ये सब करने की जरूरत नहीं है। लेकिन एलिस नहीं सुनती और कहती है कि प्लेग्राउंड में बहुत सारे ड्रग बेचने वाले हैं, अगर उन्होंने उनमें से किसी एक को भी मार दिया तो ना सिर्फ वो मालामाल हो जाएंगे बल्कि समाज का भी भला हो जाएगा। जॉन उसकी बात से अग्री नहीं होता है, पर वो उसे ना भी नहीं कह पाता है। फिर वो दोनों मिलकर एक गहरी कब्र खोदते हैं, पर अचानक जॉन का मन बदल जाता है और वो फैसला करता है कि वो अब ये सब नहीं करेगा और एलिस से पूछता है कि वो जॉन और Teapot में से किसे चुनेगी। पर एलिस कोई भी जवाब नहीं देती और निराश होकर जॉन ली के पास जाता है और उससे हेल्प मांगता है। ली कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है। जॉन उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो उस Teapot को चुरा ले, पर ली कहता है कि इस तरह कोई फायदा नहीं होगा, उन्हें उस Teapot को अपनी मर्जी से ली के हाथ में देना पड़ेगा। उस रात नहाने के बाद एलिस जब अपने बेडरूम में जाती है तो देखती है कि जॉन सेकंड फ्लोर के विंडो के किनारे बैठा हुआ है। वो उससे कहता है कि उसके चले जाने के बाद वो उस Teapot को वापस कर दे। एलिस उसे कूदने से मना करती है, पर जॉन कूद जाता है। एलिस को अपने हस्बैंड की फिक्र होती है और वो दौड़कर नीचे आती है। जॉन को बेहोश देखकर वो रोने लगती है। जल्द ही जॉन होश में आता है और एलिस से पूछता है कि वो Teapot ली को सौंपने के लिए तैयार है, तो वो हाँ कर देती है क्योंकि उसे सबक अब मिल चुका था। अगले दिन ली को Teapot सौंपने का फैसला करके वो दोनों सो जाते हैं। पर उस रात जब एलिस और जॉन अपने रूम में सो रहे होते हैं, उन्हें नीचे से कुछ आवाज सुनाई देती है। जॉन चेक करने के लिए नीचे जाता है तो देखता है कि उनका पुराना लैंडलॉर्ड अर्नी उस Teapot को चुरा कर अपने साथ ले गया था। अर्नी Teapot का जादुई कमाल देखने के लिए खुद को हर्ट करता है और उसकी गर्लफ्रेंड भी पैसों के लिए खुद को चोट पहुंचाती है।
जॉन और एलिस Teapot ली को सौंपना चाहते थे, इसलिए वो दोनों उसे लाने के लिए अर्नी के घर जाते हैं। उन चारों में फाइट होने लगती है। इसी बीच वो दोनों चोर भी Teapot को हासिल करने के लालच में वहाँ आ जाते हैं। एलिस को याद आता है कि जब वो दोनों चोर उनके घर पैसे चुराने आए थे, तब उन्होंने उस Teapot को टच किया था और इसी वजह से वो Teapot से अट्रैक्ट होकर उसे चुराने आए थे। जॉन और एलिस की किस्मत अच्छी थी कि बाकी लोग पिस्टल्स और राइफल से एक दूसरे को घायल करके खुद ही ढेर हो जाते हैं। मैदान साफ़ देखकर जॉन और एलिस Teapot को उठा लेते हैं और उसे ले जाकर ली को दे देते हैं। ली उनकी तारीफ़ करते हुए कहता है कि पास में राजा रानी लोग भी उस Teapot के असर से बच नहीं पाए थे, लेकिन उन दोनों ने यह काम कर दिखाया। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस मूवी की हिंदी एक्सप्लेनेशन वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। लाइक।